नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों, बहुत एग्जाम की नोटिफिकेशन आ गई है, रेलवे है, एसएससी है और आपके स्टेट लेवल के एग्जाम, सभी एग्जाम्स में GK के क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं और जिसमें हिस्ट्री के क्वेश्चन सबसे बेस्ट होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं। हिस्ट्री के क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में आपके गलत हो जाते हैं क्योंकि आपने रिवीजन नहीं किया होता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं 100 प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन जो कि एशियन हिस्ट्री के हर एग्जाम में पूछे गए हैं। इनको अगर आपने याद कर लिया तो हिस्ट्री के क्वेश्चंस आपसे कभी गलत नहीं होंगे, जो कि हमेशा एक ही जैसे रहते हैं, बस एक बार याद करना है, हमेशा के लिए फुर्सत। तो वीडियो पूरा देखिएगा और अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, जिस काल का कोई लिखित विवरण नहीं उपलब्ध होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं होता है उसे हम प्रागैतिहासिक काल के नाम से जानते हैं। आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो आदि मानव ने सबसे पहले कुत्ते को पालतू बनाया था। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगर आपने एग्जाम दिए हैं तो ये दोनों ही प्रश्न आपने अपने एग्जाम्स में जरूर देखे होंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, आधुनिक होमो सेपियंस मानव का उद्भव किस काल में हुआ है? आधुनिक होमो सेपियंस मानव का उद्भव किस मानव का उद्भव जो है वो किस काल में हुआ है? तो यह उच्च पुरा पाषाण काल में हुआ है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? जी हाँ दोस्तों, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा नवपाषाण काल में मानव ने आग का प्रयोग किया था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग किया था? मानव ने सबसे पहले किस धातु का उपयोग किया था? तो तांबा धातु का उपयोग मानव ने सबसे पहले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किस संस्कृतियों को रखा गया है? तो प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत जो है पाषाण संस्कृति को रखा गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पाषाण। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा गेहूं की फसल मानव के द्वारा सबसे पहले उपयोग में लाई गई थी। याद रखिएगा दोस्तों, अनाज की बात होती है तो आपका क्वेश्चन का आंसर अलग होता है। यहां पर बात हो रही है फसल की, तो सबसे पहले मानव ने फसल उगाई थी गेहूं की। अगला प्रश्न है, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता कब बना? मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता कब बना? तो यह नवपाषाण काल में मानव जो है खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता बना। अगला प्रश्न है, कौन पुरातत्वविद या पुरातत्ववेत्ता हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित है? तो हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित पुरातत्वविद या पुरातत्ववेत्ता जो है वो है दयाराम साहनी जी। ऑप्शन नंबर दयाराम साहनी सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? तो यह आद्य ऐतिहासिक काल से संबंधित है। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने ग्रुप में शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हड़प्पा के स्थल में कांस्य नर्तकी की मूर्ति कहां से प्राप्त हुई है? तो हड़प्पा के स्थलों में कांस्य नर्तकी की मूर्ति जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा कथन इनमें से असत्य है? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न में? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा असत्य कथन है सिंधु घाटी सभ्यता से गाय अंकित मुहरें सबसे कम संख्या में प्राप्त हुई हैं, ये कथन असत्य है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहां से मिली है? तो प्रसिद्ध पशुपति की मुहर जो है मोहनजोदड़ो से मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहां से मिला है? तो लोथल नाम के स्थल से गोदीवाड़ा का साक्ष्य सिंधु सभ्यता में मिला है। अगला प्रश्न आपके सामने है, सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार, माफ करिएगा, सिंधु सभ्यता में विशाल अन्नागार कहां से प्राप्त हुआ है? तो विशाल अन्नागार जो है यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, कौन सी जोड़ी इनमें से असत्य है? नगर है और सागर तट है, नगर नदी और सागर तट। तो हड़प्पा जो है सिंधु नदी के किनारे, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, कोली बंगा घग्गर नदी के किनारे, आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे। तो यहाँ पर हड़प्पा जो है यह लोथल, यहाँ पर सिंधु ऑप्शन ये जो है गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि क्या है? तो सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि जो है 2500 से 1750 ईसा पूर्व। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्रश्न हर एग्जाम में आता ही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला प्रश्न ये रहा, प्रश्न आपसे पूछा गया है, भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो गुप्त काल से भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक आर्य जो है ये प्रकृति की पूजा करते थे, नेचर की पूजा करते थे। अगला प्रश्न है, आर्य भारत के सबसे पहले कहां आए थे? तो आर्य भारत में सबसे पहले जो है सप्त सैंधव प्रदेश में आए थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों का मूल निवास स्थान क्या था? तो एशिया माइनर आर्यों का मूल निवास स्थान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र किससे संबंधित है? तो ऋग्वेद से संबंधित है गायत्री मंत्र। अगला प्रश्न आपके सामने है, सप्त सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो है यह लिया गया है मुंडकोपनिषद से। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। ऋग्वेद का नवा मंडल किस एक को समर्पित सूक्तों का संग्रह है? तो ऋग्वेद का नवा मंडल जो है सोम को समर्पित सूक्तों का संग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीनतम प्रथम वेद जो है ऋग्वेद है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला था? तो उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान प्रजापति देवता को मिला था।
नेक्स्ट है, कौन सा कथन इनमें से असत्य है? तो उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश करने की अनुमति थी, जबकि ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। असत्य कथन को चुनना है, नदियों के प्राचीन नाम और आधुनिक नाम, वितस्तता झेलम, परुष्णी रावी, शतुद्री स्वात, विपाशा व्यास। तो यहाँ पर शतुद्री जो है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये कथन असत्य है, मतलब ये सही नहीं है। किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है? तो यजुर्वेद की रचना गद्य और पद्य में की गई है। अच्छा दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर लाइव क्लास भी स्टार्ट हो गई है। लाइव क्लास रोज मॉर्निंग में होती है और ये क्लास आपकी रोज सात बजे से शुरू हो जाती है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो फ्री लाइव सेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। इन सभी क्वेश्चंस को लाइव भी मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है तो चेदी और पोटली, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। महाजनपद और उनकी राजधानी है। कुरु महाजनपद की राजधानी इंद्रप्रस्थ, मगध की गिरिव्रज, मल्ल की कुशावती, चेदी की यहाँ पर जो पोटली यह सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन था? तो उदयन या जिसको उदय भद्र भी कहते हैं, हर्यक वंशी अजात शत्रु का पुत्र, जिसने 461 ईसा पूर्व से 445 ईसा पूर्व तक राज किया। अगला क्वेश्चन है, किस शासक को कुणिक की उपाधि दी गई थी? तो अजात शत्रु नामक शासक जो था उसको कुणिक की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो घनानंद अथवा घनानंद का शासन था, जो कि मगध के नंद वंश का अंतिम राजा था, जिसका सिकंदर के समय शासन था। कालाशोक की राजधानी क्या थी? तो पाटलिपुत्र कालाशोक की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन है, किसे सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया है? तो महापद्मनंद को सर्वक्षत्रांतक अथवा अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला, जिसने 343 से 300 ईसा पूर्व तक मगध के नंदवंश के शासक, उपनाम जो है इनका उग्रसेन, राइट आंसर हो जाएगा। सिकंदर कहाँ का शासक था? तो सिकंदर मकदूनिया का शासक था। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर और पोरस के बीच प्रसिद्ध झेलम का युद्ध या हाइडोस्पेसीज का युद्ध कब हुआ था? तो ये युद्ध 326 ईसा पूर्व हुआ था। जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी जी जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे। अगला क्वेश्चन है, महावीर ने जैन धर्म से पूर्व प्रतिपादित चार महाव्रतों में कौन सा पांचवा व्रत जोड़ा था? तो महावीर जी ने जैन धर्म में पूर्व से प्रतिपादित चार महाव्रतों में पांचवा ब्रह्मचर्य जोड़ा था। ऑप्शन नंबर ब्रह्मचर्य सही उत्तर हो जाएगा। जैन धर्म में त्रिरत्न के नाम क्या है? तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये जैन धर्म में त्रिरत्न के नाम है। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो महावीर ने प्राकृत भाषा में उपदेश दिया था। महावीर का जन्म कहां पर हुआ था? तो वैशाली ग्राम में महावीर जी का जन्म हुआ था। प्रथम जैन संगति कहां पर आयोजित हुई थी? तो यह पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी। कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर जैन धर्म के सप्तसंगी ज्ञान को सस्याद्व कहा गया है। महावीर स्वामी की मृत्यु पावापुरी में हुई है। जैन धर्म आत्मा को मान्यता देता है। उपरोक्त सभी कथन इस क्वेश्चन के लिए सही है।
महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में पहला उपदेश दिया था। महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का प्रयोग किया था? तो पाली भाषा का प्रयोग किया था। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न का नाम क्या है? तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न बुद्ध, धम्म और संघ, ये सभी हो जाएंगे। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं एशियन हिस्ट्री के क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन हैं, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान और महायान में बट गया था? तो कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म हीनयान और महायान भागों में बट गया था। महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहते हैं? तो इसे हम धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध संगतियों में कौन सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा चतुर्थ संगति हर्षवर्धन के समय में हुई थी, यह सही नहीं है। बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य का नाम क्या था? तो आनंद बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य थे। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो विष्णुगुप्त चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहां पर बिताया था? तो श्रवणबेलगोला में बिताया था। मेगस्थनीज किसका राजदूत था? तो सेल्यूकस का राजदूत था। चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म के अनुयायी बन गए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म के अनुयायी बन गए थे। कौन सा कथन सत्य है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त या कौटिल्य था। चंद्रगुप्त ने नंदवंश धननंद को हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त ने सुदर्शन झील सौराष्ट्र का निर्माण कराया था। ये सभी कथन चंद्रगुप्त के लिए सही है। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? तो कौटिल्य चाणक्य ने अर्थशास्त्र की रचना की थी। अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था? तो अशोक ने 261 ईसा पूर्व इस युद्ध के रक्तपात को देखकर अशोक ने जो है बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। अगला क्वेश्चन है, इंडिका किसकी रचना है? तो मेगस्थनीज की रचना है। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने श्रीलंका किसे भेजा था? तो महेंद्र और संघमित्रा को भेजा था। अशोक के शिलालेख की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो पोटेद्री फेंथेलर ने अशोक के शिलालेखों की सबसे पहले खोज की थी। अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले पढ़ा था। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो अशोक के अभिलेख ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक, अरमाइक इन सभी लिपियों में लिखे गए हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की सैंड्रोकोट्स के रूप में पहचान किसने की थी? तो विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य की सैंड्रोकोट्स के रूप में पहचान की थी। अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है? तो तेरहवें शिलालेख में कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है। मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहते थे? तो संस्था, गुण पुरुष, संचार, ये सभी मौर्य काल में गुप्तचरों के नाम थे। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय समाज कितने भागों में बटा था? तो भारतीय समाज सात भागों में बटा था। चंद्रगुप्त मौर्य के महल के अवशेष कहां से मिले हैं? तो कुम्रहार पटना नामक स्थान से चंद्रगुप्त मौर्य के महल के अवशेष मिले हैं। अशोक के धम्म की परिभाषा कहां से ली गई है? तो राहुलो वात्सुत से अशोक के धम्म की परिभाषा ली गई है।
मौर्य काल में प्रचलित विष्ट क्या था? तो निःशुल्क श्रम मौर्य काल में प्रचलित विष्ट था। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलवाए थे? तो इंडो ग्रीक ने भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के चलवाए थे। सीसे के सिक्के किस वंश के शासक ने चलवाए थे? तो सातवाहन वंश के शासकों ने सीसे के सिक्के सबसे पहले चलवाए थे। ब्राह्मणों को सर्वप्रथम भूमि अनुदान देने की प्रथा किसके समय प्रारंभ हुई थी? तो सातवाहनों के समय में ब्राह्मणों को सर्वप्रथम भूमि अनुदान देने की प्रथा शुरू हुई थी। रुद्रदमन कौन था? तो शक शासक था रुद्रदमन। कनिष्क का राजवैद्य कौन था? तो चरक कनिष्क का राजवैद्य था। अगला क्वेश्चन है, कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा के अनुयायी थे? तो ये महायान शाखा के अनुयायी थे। कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? तो पुरुषपुर कनिष्क की राजधानी थी। जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख किस शासक का था? तो यह रुद्रदामन शासक का था, जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख। किस स्थान पर रोम बस्ती मिली है? तो अरिकमेडु नामक स्थान पर रोम बस्ती मिली है। बुद्धचरित की रचना किसने की है? तो अश्वघोष ने बुद्धचरित की रचना की है। किस शासक ने गुप्त वंश, अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने गुप्त वंश प्रारंभ किया था? तो चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त वंश को प्रारंभ किया था, गुप्त संवत को प्रारंभ किया था। भारत का नेपोलियन किस गुप्त शासक को कहा गया है? तो समुद्रगुप्त को कहा गया है। चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में आया था? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में आया था। मौर्यों द्वारा सुनिर्मित सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसने कराया था? तो रुद्रदमन और स्कंदगुप्त ने मौर्यों द्वारा निर्मित सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था। भारत पर हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ था। नवरत्न किस गुप्त शासक के संबंधित हैं? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से संबंधित है। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो कुमार गुप्त नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक था। गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता है? तो इन्हें हम दीनार के नाम से जानते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो रचना और रचनाकार है। तो मुद्रा राक्षस विशाखदत्त की रचना है, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की रचना है, क्षुद्रक मृच्छकटिकम की रचना है और स्वप्न वासव दत्तम दंडी, ये ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है, राइट आंसर हो जाएगा। बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। हर्षवर्धन की राजधानी का नाम क्या था? तो कन्नौज था। अगला क्वेश्चन है, चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। कन्नौज के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम विजय किसकी हुई थी? तो प्रतिहारों की विजय हुई थी। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो कृष्ण प्रथम ने प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। वातापी किसकी राजधानी थी? तो चालुक्यों की राजधानी थी वातापी। अगला क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन किसके शासनकाल की मुख्य विशेषता थी? तो चोलों के शासनकाल की मुख्य विशेषता थी। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राजा राज प्रथम ने कराया था।
एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासक के शासनकाल में हुआ था? तो राष्ट्रकूट शासक के शासनकाल में हुआ था। महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो नरसिंह वर्मन प्रथम ने कराया था महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण। कश्मीर में मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो ललितादित्य मुक्तापीठ में कश्मीर में मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। तो दोस्तों ये थे 100 एशियंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने ग्रुप में शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।